यह उक्ति हम लोग एंफिस बीनिया तक पढ़ लिए थे ठीक है अब हम लोग आरको-सोरिया पहें सब्वक्लास आरको-सोरिया सब्वक्लास आरको-सोरिया में भी कितने ऑडर थे काफी डाइवहर्स्ट लीनियज है क्रोकोडाइल के अलाबा अदर जो लीनियज थे वे एक्स्टिंक्ट हो गए तो इसमें ठीको डॉंटिया है क्रोकोडीलिया है सोरिस्चिया है और निस्थिस्चिया है है एंड टेरो सोरिया है देयर फाइव ओडर्स आट फिच फोर एक्स्टिंट एंड ओनली क्रोकोडीलिया इस लिए जब इवल्यूशन का डिसकुशन करेंगे उस समय हम लोग यह जो एक्स्टिंट हुए है उस पर फिदिस उसमें डिसकस करेंगे अभी जो लीविंग ओडर ह है क्रोकोडीलिया उसको हम लोग देखते हैं आरको सोरिया का जेनरल करेक्टरिस्टिक क्या है देसकल इजब डाइपसी टाइप एंड लाग्ड इंट इंट राइटल फॉरम है सम फॉर्म्स आर्टूथलेस एंड इन अदर्स ऑनली पैलेटल टीथ होता है ओके जैसा टीथ होता है एक्चुली प्रोजेक्शन्स प्रोटूडंस फ्रम दा बोन परहाएं थे लास्ट क्लास में आपको प्लूरी पोटेंट प्लूरी डॉन टाइप ऑफ टीथ ठीको डॉन और एक्रोडॉन टाइप कर टीथ ओके तो पैलेटल टीथ क्या है प्लेट जैसा ह अगयी होता है ओके धो दूसरा टाइप का टीथ है यह प्लेट जैसा होता है एक तो प्रोटूजन टाइप का टीथ आ जिसमें यह आपका सॉकेट है जैसा ठीकोडॉंट हुंट ऑुरूरॉड diabetes लग्लान इनर लाइनिंग पर टुत्थ यह आटाइस्ट इनर लाइनिंग से ब्लेट जैसा कुछ में के नहीं भी प्लेट जैसा कुछ में नहीं भी ऐ है कुछ में प्लेट जैसा प्रिक्रिक ग्रेह तो लो जाओ is with vacuities between dentary and angular dentary और अंगुलर क्या होता है एंगुलर जो है वो एक बोन है लोर जो में बोन होता है लार्ज बोन है ओके सो इन डिफरेंट रेप्टिलिया फ्रॉग में भी होता है ओके रेप्टाइल्स में भी होता है एंगुलर रुगो डेंटरी एंगुलर लोर जो का बोन है यह अगुलर बोन है यह बोन है सकतफरान बोन है और यह बोन होता है अचलम के बोन है एक का नाम है इंट्री इस प्ले ईल य शुप्रांगुलरद the articular and it is all of us to the tympanic bone in the mammal okay due to the incorporation of several jaw bones into the mammalian middle ear early in mammalian evolution the lower jaw is made up of dentary and a group of small post dentary bones near the jaw between dentary and angular in some advanced forms bipedality was present and the girdles were modified accordingly यह थोड़ा सब फाइंड आउट करना पड़ेगा bipedality किस में है किस आर्को सोरिया में bipedality है आप लोग खोज के बताना मुझे ओके ओडर लिविंग ओडर जो है इसका क्या है नाम है क्रोकोडीडिया या लोडिकाटा जेन्रल करेक्टरिस्टिक्स ओफ क्रोकोडीलिया यह दीजर फ्रेसवाटर रेप्टाइब्स और कार्नीवरस इन हैबिट फ्रेस्वाटर में रहता है और कार्नी वोरस है देश्विंग ऑफ अंडूलेशन और पावर्फुली पावर्फुल लैटरली कंप्रेस्ट टेल कि पैवरफुल दे ओंलायंग विदा हैल्व ऑफ देर लेस्पारफुल लेंस तो क्यों बोला लिंब और स्थ पावरफुल इसलिए क्योंकि टेल ज्याधा पावर फुल्ट दे क्रीप ऑनलेंट लिंप की वजद से इधर उधर चलता है टेल से जो है उसको मेजर पूस मिलता है कि अचानक से जटका मारता है स्टेस्ट कर 생 Lum पेंटाडेक्टाइल लिंब है, four limb possesses webbed digits, digit जो है webbed है, आपस में जुरे हुए है, the skin bear's epidermal scale, the skin bear's epidermal scale, ठीक है, sub reptilia में epidermal scales है, इसमें भी है, है लेकिन इसमें इसकेल जो है हाड है वैसे चिलोनिया में भी इसकेल हाड था टर्टल जो है उसमें तो अपर सेल लोवर सेल फ्यूज हो करके बहुत सारा सेल मिल करके बड़ा सा उसमें क्या बनाया था अपका पहले ताइभ की मैंगा हम लोवर को सथ है आपका पहले तहादए ही म करके बंध हम लोगे पहले तीर्श है is longitudinal in this males are provided with single and median erectile copulatory organ to this main copulatelia me copulatory organ है ठीक है functional copulatory organ है इसके पहले हम क्या देख रहे थे किसी-किसी में हम बताये थे हैं कोपिलेटरी सैक्स होते हैं ओके एक टरिस इस ऑल्सो प्रेंट इन फिमेल ठीको डॉंट टीथ आर परजेंट ओन ठीको दूंट टीथ होता है में प्रेंट ओन प्री मैकसीली ठीको डॉंट टीत स्क्रावास पर्जेंट आं प्री मैक्षमी मैक्षमी अ डेंटरी यह लोगल के बोन्स है कि फासिल क्वाद्रूापडल और पांट्ली बाइपिडल रेप्टाईर ओ ट्रैसिक पिरियोड पफ возь दिए थीK धन। किया होता है वन सेकेंड तक्रोडोंट तो सॉकेट वाला है सब्सक्राइब तो इसमें भी जैसे हम लोग में है ठीको डॉन्ट जो है सॉकेट वाला है अभी बताए ठीको डॉन्ट टीथ आर प्रजेंट ओन प्री मैक्सिली मैक्सिली एंड देंटरीज तो इसमें सॉकेट है लोगर जो में और उसके बीच वे सॉकेट में टीथ है और उसके चारो तरह पाल प्रजेंट ओन प्री मैक्सिली the teeth have persistent pulp okay the nostrils are situated at the tip of the snout nostrils tip of the snout the nostril is present and the single internal layer is situated at the back of the buccal cavity buccal cavity hai single layer a opening hai that connects it with a lung at the back of the buccal cavity and incipient diaphragm is situated between thoracic and abdominal wall to diaphragm b hai heart is four chambered surprisingly the heart is four chambered in this other in other reptiles heart is not four chambered eyes are provided with pectin packton जुआंस हैं इंटर और वाइटल सेप्टम इस वेल डेवलप एड लार्ज एलिस्पिनवाइड इंटर और वाइटल सेप्टम यानि दोनों आह के बीच में जो हडी है काफी मोटी है यह इंटर और वाइटल सेप्टम ओके इस वेल डेबलब एंड विथे लार्ज एलिस्फिनॉइड लार्ज एलिस्फिनॉइड हम देखेंगे कहीं स्कुल्ब का स्ट्रक्चर में आपको विंग लाइक कार्टिलेजिनस बोन विदिने मैमल स्कुल्ब फॉर्मिंग पार्ट ऑप दे सॉकेट ऑफ आई को अटेच करता है यह मैमल में भी है काटिलेजिनस है लार्ज इन इम्मोभेबल को और यहां पर है इस साइड और उस साइड और इम्मोभबल होने के वाज़ा से यह अपना लुएर जो जो है आगे अपर जाओ से आगे नहीं ला सकता है आख स्वार वर्टिब्री आर एदर इंफिसील्स और प्रोसीलस तो अंपी सीलस कैसा था वर्टीब्री अंपी सीलस मैं नौट अपर थे बीच में और प्रोसीलस भटीब्री में कया था अनेरियर ऎंड वास oya कोडाल어 j tissue सारा स olsun इसके काड़ा वर्टीब्री में सेविरोन बॉंस क्या करते हैं ठेवरोन सपोर्ट करते है क्योंकि यह टेल को बहुत मैकेनिकल स्ट्रेस पड़ता है इस पर तो इसके वेट की वज़ा से नार्व एंडिंग्स और इंपोर्टेंट इस्ट्रॉक्श्यर्स डेमेज नहीं हो जाए तो कॉडल बॉन इस देर टू प्रोटेक्ट तो सेवरोन बॉन होता है वर्टीविकल एंड में यह टी टाइप का इस्ट्रक्शन होता है इसे गुलेल देखे हो ना गुलेल जैसा होता है वार्टीवर्ट इस डिवीजिवल इन्टू सर्वाइकल थोरैसिक लंबर सैक्रल और कॉडल रीजन तो सेवरोन बॉन जो है इसके कॉडल रीजन में होते हैं सबसे लास् and thoracic चरानीचिर शर्वायक वर हुए चैस्ट शोल्डर के पास वाला ठीक है थोरह हो गया चीस्ट वाल के रीजन में लंबर हो गया थोड़ा सा ईह सिके नीचे छेस्ट नीचिए पेट वाले रीजन में यहां पर सैक करल हो गया है आपका यहां पर and then caudal region the vertebral column is divisible into external and abdominal ribs are present ribs होते है external ribs have unsynate process अंसीनेट प्रोसेस क्या था बहुत सारे टर्म है हुक्ट सेफ होता है ओके देख लेंगे external ribs have unsynate process most of the ribs are double-headed ribs in crocodile का ribs का photo अगर देख्या जाए हुक्टो डाइल रिप्स फोटो अच्छा नहीं मिल रहे हैं है रहे है हाँ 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 एक मिला इस्टा और सेयर अच्छे से आ रही है आप लोगों तर डिस्टर्वेंस तो नहीं है आपको दीख रहा है ये फोटो आप देख सकते हैं यहां पर गुरूवड है इसका इस टर्नम है इस टर्नम से रीप्स जो है अटाइस्ट है ने टीज गुरूवड इस टर्नम है क्या लिखा हुआ है इस्टर्नल और अब्डोमिनल रिप्स रपरजेंट इस्टर्नल रिप्स है अन्सीनेट प्रोसेस दवल हैड़ेड़ आगे देखेंगा अनाटोमी में इसको डिटेल में अच्छा फिगर खोजके रखूंगा इसमें अच्छा आगे बढ़ते हैं यह कुछ का अच्छा आगे बढ़ते हैं यह क्या है अंसीनेट प्रोसेस है इसमें और इसमें और इप्टोरल गर्डल कंसीस ऑफ दोर्सल स्कैपुला और वेंट्रल परफोरेटेट कोरेकुआइट प्रेटल गर्डल प्रेटल गर्डल होगे आख ऊपर वाला यहां पर बड़ी एक हड़ी है जो पीट के पीछे होता है दो स्कैपुला है आपके पीछे भी दोनों साइड और वेंट्रल परफोरेटेट कोरेकुआइट वन्ट्रल साइड में परफोरेटेट कोरेकुआइड बोन देर इन एपी कोरेकुआइड विच इस थीन स्ट्री बविन इस्टर्नम और कोरेकुआइड यह हम देखेंगे अनाटोमी जब पढ़ेंगे तब इसमाल पयूबिक प्यूबिस बोन है एन इस्टीट इस प्रजेंट अंदर सिंफेसिस होता है उसका ज्रॉइंट जहां पर आटिकुलेट करता वह इस्चियों प्यूबिक है यह भी देखेंगे हम जब इनाटोमी पढ़ें एक्जाम्पल्स एलिगेटर तारे एलिगेटर है आप लिग देना एलिगेटर सिधा एलिगेटर साइनेशिस चाइना का इस्पीशीज है क्रोकोडाइलस पालुस्ट्रिस इंडियन में है पोरोस वानी प्रणियोटाइलस देखेंट प्रणियोल अनली रिवर का ऐंडिया में जो गंगई रिवर में मिलता है घरियाल ग्यूशिट गेंगे टिकस इंपरटैंट है एंड्यनिजर्ड के उस्टियों प्रणिवार कि आपके गंगा नदी में मिलती है तो यह याद रखोगे अब आते हैं हम लोग यह हो गया क्लासिफिकेशन आपका कंप्लीट ठीक है इसको रट लोगे बढ़े हां से चार-चार-पांच-पांच करेक्टर सबका और एक्जांपल के साथ तिल और अब आएंगे अब आते हैं इवॉल्यूशन पार इसका इवॉल्यूशन कैसे हुआ रट र्टी ताइल का था ठोड़ा बहुत पहले डिस्कस कर चुके हैं आगे हम लोग रहे हैं रेप्टाइल्स आर्ड यार्ट रू धर्ट ट्रू टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट यह पहला ट्रू ट्रू vertebrate that dominated the earth during Mesozoic period. Towards the end of Devonian period the vertebrates produced a population of amphibian creatures. Devonian period में आया था first reptile. From this has been derived not only various modern amphibian classes but also the more fully terrestrial populations that do not need to breed in water. They are known as amniota. इसकल जो था एन अपसीड ही है बाद में land पर आया देन एक का development हुआ वन ब्रांच में एक लीनियज में and that lineage was called amniota. Second lineage amniota and the first lineage was amphibia or amphibia में develop हुआ and the second lineage amniota. Since that time many diverged lines have evolved from this stock including the birds sorry and the mammals. It is evident that existing reptiles belong to four out of dozen or more main lines that have existed अब आपको यहां पर समझ में आगा क्लासिफिकेशन तो चार लाइन है reptiles का जो आज कल living है exist कर रहा है बहुत सारा divergent lines था reptiles का और वो lines जो थे आपके मीसोजोईक एरा में काफी divergent थे काफी abundant है but at the end of cretaceous period उनका पिंड के टकड़ा जाने की वजह से या कोई धूम के तू टकड़ा गया पिल्थवी से उस वजह से सब एक्स्टिंक्ट हो गया ओके इवें जो उरने वाले जो डाइनासोर थे वह भी इतना ज्यादा डाइवर्सी फाइट थे अंदे वर सक्सेस्फूल जो आज बर्ड करते हैं वह उस समय वह लोग बश्रानी सब्सक्राइब धॉब देया हुआ रहे थे आज बिल्त करते हैं जो पाल फूर रहे थे वह अगी कर रहे थे लोगोर्ध दक्राइब फॉप्ट्यव जोगश्चलि वह रहे थे द्धाश्ट बैद्ध वह अच्छलि एट्वाया रहा है ने थे रहे थे वह अट कर दो कर दो कर दो कर दो को के सो हम कहां पर थे तो यह चार डाइवर्जेंट लाइन जो इस्टिंग है उसमें कौन-कौन से हैं आप असानी से बता सकते हैं तो मोस्ट सक्सेस्फुल मौडर्ण फॉर्म और प्लेस्ट इन और स्कॉयमेटा सबसे परदा इसकॉयमेटा में एक लाइन तो इसकॉयमेटा लिजार्थाउजेंड में हैं लिजार्द अनशनेक्सट ऑल्दो दिल बिलॉंग टु मैंसरिद्यड एन उंदे लेटर बिंग और रिलेटिवलीरिसेंट अपीरेंस इन दियरर प्रजेन में स्थेक्ड से अधी स्नेक जो हैं अक्चुयली लिजार्ट से विक्षित हुआ है इवोल्यूशन में देखो कि बहले इसको क्लासिफाई अलग-अलग ओर्डर में कर दिया गया लेकिन जो इवोल्यूशन हुआ जो ली हेलो मेरी आवाज आ रही है कि यह सर्ट यह सर्ट प्रोब्लम हो गया है लगता है कुछ यह सर्ट आ रही है कि यह सर्ट कहां तक आप लोग सुने थे कहां पर डिसकनेक्ट हुआ ठीक हैं फीर से बोल देते हैं यह पूरा समड़ी है क्लासिफिकेशन का सकेंड पैरा ही चल रहा था तो इसमें है रैप्टिलिया में चाहर लाइन है जो की एक्जिस्ट कर रहा है लिनियेज फोर लिनियेज आर एक इस्टिंग तुदे उसमें सबसे ज्यादा सक्सेस्फुल है आपका स्क्वाय मैटा जिसमें लिजाड और स्नेक है ओके फ़ा वन लाइन इसमें सबसे ज्यादा स्पीशीज है लेकिन स्नेक जो है वह लिजाड से ही उसका इवोलुशन हुआ है स्नेक का ओके अल्दो इट इस प्लेस्ट इन डिफ्रेंट और बट इवोलुशन इसका लिजाड से ही हुआ है स्नेक का सम लिजाड लूज लूज देर्स लिम्स ओके दर लेटर बिंग लेटर मतलब यह स्नेक द लेटर बिंग ऑफ रिलेटिवल recent appearance in their present state यानि बाद में आया यह लिजाड के बाद second line जो है वो ट्वाटारा का है यानि ट्वाटारा रिंको सी फैलिया है लेपिडोसोरिया का ही order रिंको सी फैलिया इसमें ट्वाटारा सिर्फ दो स्पीसीज है इसमें और यह क्या है सकेंड लाइन ट्वाटारा इस फेनोडोन आफ न्यूजीलेंड इस रेलिक सर्वाइविंग विट लिटिल चेंज फ्रॉम देट्राइसिक बिगिनिंग अप इस ग्रॉप जिस फॉर्म में आज यह दिखता है ट्वाटारा इसी लिए यह काफी इंपोर्टेंट है ट्राइसिक टाइम से ही मतलब समझ लोड़्राइसिक कब शुरूब आपका सब मिसोजोईक एरा के सबसे पहले ट्राइसिक आया ओके मेरी आवाज आ रही है यह सब्सक्राइसिक था ट्रैसिक 195 मिलियन येर्स से आपका था तू ट्वेंटी फाइब मिलियों येर्स तक तो टू ट्वेंटी मिलियों येर्स पहले यानि ट्राइसिक पिरियेड में ही यह उस्व में जो फॉर्म था आज भी उसी फॉर्म में है विट लिटिल चेंग्ज ऋके सो युए निस अनिमल सार शर्वाइब फॉसिल्स थार्ड लाइन फॉर्म क्रोकोडाइल का है लिविंग लाइन क्रोकोडादा आक सोर्या से सबगायन स्वक्राइब के लिए इसका लगन डैप सी थैप तो कोडाईल लेकिन क्रोकोडाइल आर अर अल्डर ओप सूट स्टॉक फ्रम विश्ट मॉडर्न बर्ड्स वेर डिराइब आरको सॉरिया जो लिनियेज था उसमें बहुत सारे लिनियेज थे काफी डैवर्सिफिकेशन हुआ था आरको सॉरिया का लेकिन अड़ एंड अफ कृटेशियस पीरियेट सब एक्स्टिंग्ट हो गया में बर्ड भी जो है वो अरको सॉरिया लीनियेज सही इभालव हुआ है थीकेश बर्ड इस अक्षली डेनासार नियस में सब एक्सेंट हो गया एक्सेप्ट बर्ड विश्टॉक प्रम विश्ट्टम बर्स वे डेराइब फानली था टॉर्ट यह उल तॉर्टल्स प्वर्त तो यह जो है चिलोनिया भी लाइक ट्वार्टारा आपका उस समय से बहुत ही कम चेंग हुआ है। इस फोर अधर्ड टाइपस आ रहुड रहा लग्या रहा है। वह दो रहा है। कल्मिनेटिंग इन जाएंट डाना सोर्स ऑप जुरासिक एंड क्रिटेशिस तो अब देखिए यह दिस लाइन इस यह पहले का एक ब्रेक था बीच में क्लासिफिकेशन गुसा दिये थे तो इसका कंटिनुटी जो है क्लासिफ यहां से मेंटेन है आपका इस पहले से ठीक है ना थुरू तो लाइन क्या था बाय वार्मिंग देंसेफ हम क्या डिसकस कर रहे थे एक्टोथर्म एंडोथर्म उस सबाएं आप देखेंगे कि गिर्गिट वगेरा जो है ठंड के दिन में पत्थर पर बैठा रहेगा तो पत्थर भी गरम होता है उससे वह और गरमी प्राप्त करता है अपना वेंट्रल साइब सोलर इनर्जी प्राप्त कर रहा है ओके तो कहां थे नहीं है हां तो थूरू ता मेटाबोलिक कि ब्रेकडाउन ऑफ फूड ओके वहां से उस पैरा के बाद यह बाद में हम नोट सेर कर देंगे आपको कंप्लीट होगा तो आप तो सारा मिल जाएगा आपको टेंसन मतलों एक्टो थर्मिक रेप्टाइल कें सर्वाइव और लेस दन तेन परसेंट ऑफ फूड इनर्जी रिक्वाइड वाय मैमल ऑफ दसेम साइज क्योंकि एपने मेटाबोलिक एक्टिविटीज को काफी स्लो कर लेता है तो कम फूड में भी ज्यादा दिन ज्यादा यह काम चला लेता टेन परसेंट ओफ फूड इनर्जी सब सुलो हो गया मेटाबोलिक एक्टिविटीज ओके ह साइब और नेशन में चला जाता है बट रेप्टाइल क्लेड इस नॉट एंटारली एक्टो थर्मिक तो बर्ड जो है वह एंडो थर्मिक है बर्ड सार एंडो थर्मिक के पेबल ओफ मेंटेनिंग बॉडी तेंपरेचर थू मेटाबोलिक एक्टिविटी ओके तो अब का एंसेस्टर जो था डानासोरी था आरको सौरिया में देखिए कितना ज्यादा डाइवर्सिफिकेशन हुआ और उसमें सिर्फ अभी लिविंग जो है वो क्रोकोडाइल है यह पिक्चर के लिए है आपको यह पाहले भी पिक्चर दिखाया है लेकिन यहां पर फिर आपको समझने के लिए जरुवरत हो भी इसकी ओके बर्ड इस कमिंग फ्रॉम सौरिस्चियंस ओके और सौरिस्चियं डानासोर कैसे डानासोर थे इनके पास लंबी गर्दन थी सौरिस्चियंस के पास और कार्निभोरस भी थे यह एक फेमस सौरिस्चियं है टी-rex जो जुरासिक अगर देखे होगे तो उसमें एक तर्म बार-बार करता है इस टी-rex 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 तो टी-rex जो है खदरनाक होता था और टी-rex जो है कार्णि बोरस था कि और उनिफीसियन डैनासोर के से थे यह हर्वी भोर्ष थे और बहुत ही लार्ज साइज था इनका बड़ा-बड़ा था कार्निबोर्स थोरा चोटा होता था लेकिन हर्वी और बढ़ा होता था ओके तों हर्णिबोर्स के ऊपर जो यहां पर देखोगे ऐसे ऐसे लेट ipe कर अपका उडने वाला डैनासोर था यह भी एक्स आट दे एंड अप्रिटेसियस पिरियेड इस सब एक्स्टिंट हो गया बर्ड बज़ गया बर्ड इवाल हुआ सौरिश चैनस अब हम लोग देखते हैं इसको वन बाइवन The oldest reptilian fossils found in rocks from Nova Scotia. Nova Scotia कहां पर है? One second, देख लेते हैं. A peninsula on the south eastern coast of Canada. Okay, यानि Atlantic Ocean inside. South भी है और eastern भी है. Projecting into Atlantic Ocean and separating the Bay of Fundy from the Gulf of St. Lawrence. Canada में है यह. This region Nova Scotia. And this fossil is dating from the late Carboniferous period. उस समय का है Carboniferous, late Carboniferous period. यानि उलकापिन के टकराने के टाइम का है. यह fossil. As reptiles diverged from their lizard-like ancestors, okay, one of the first major groups to emerge where the para-reptiles. Okay, which were mostly large, stocky, quadrupedal, herbivores. इस लाइन पर गौर की लिए आप, यह काह रहा है कि reptiles, जो है, already, मतलब, इनके ancestor, जो थे lizard-like ancestor थे, ठीक है? लेकिन one of the major group, lizard-like ancestor, हम early amniots में आपको फोटो दिखाया है, lizard-like ancestors. आप रेप्टाइल का, तो एक तो लिजर-like ancestor है, तो एक तो लिजर-like ancestor है, एक तो लिजर-like ancestor भी था, रेप्टाइल का, और एक quadrupedal भी था, यानि चार पैर थे उनके पास, वो पैरा-रेप्टाइल्स है, तो यह early amniots है, और पैरा-रेप्टाइल्स भी, उसके बाद पैरा-रेप्टाइल्स आया, कुछ जो है, जब लैंड पर आ गए, तो चार पैर वाले, चार पैर इसके पास भी है, ओके, लेकिन, देवर लुकिंग लाइक डिस, इस्टाउथ था उनका बॉड़ी, कहने का मतलब हुआ, कि रेप्टाइल, जो थे, early reptiles, देवर, लाइक, लीजार्ड-like अल्सो, परेप्टाइल देखी ऐसा था फोटो दिख रहा है आपको गैंडा जैसा दिख रहा है जैसे गंडा का तो इसकीन फोल्ड होता है मोटा मोटा स्कीन फोल्ड इसके उपर प्लेट था लाइक एक जोस्केलटन टाइप प्लेट थे क्या कि विच वेक हर्वार जो लिंउर्ड में evolorn हुआ तो एक जो है स्केलटन टाइप भी डेवलप किया है प errink uh roar कुछ अग जोस्केलटन टाइप डेवलेप हुआ जैसे इसमेश केल से वह सब तो ठीक है कि इस चैल